नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शुक्रवार को एक्स पर दिए गए एक बयान से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भाषा से पहचानिए असली संत महंत साधु वेश में घूमते जग में धूर्त अनंत। इस पर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने पलटवार किया है। उन्होंने अखिलेश यादव से सार्वजनिक तौर पर माफी मांगने की अपील की है। उन्होंने एक्स पर कहा कि सपा मुखिया अखिलेश यादव आप कांग्रेस के मोहरा और राहुल गांधी के दरबारी बनने के बाद से भाषा की मर्यादा भूल गए हैं और आपकी बयानबाजी से केवल संपूर्ण संत समाज का ही नहीं, पूरे प्रदेश की 25 करोड़ जनता का भी अपमान हो रहा है। गौ सेवा के लिए देश भर में प्रसिद्ध गौरक्ष पीठ में गौवंश का संसार अब और भी समृद्ध हो गया है। देश में अति दुर्लभ नस्ल में सम्मिलित आंध्र प्रदेश की पुंगनूर गाय को भी गोरखनाथ मंदिर की गौशाला में लाया गया है। बरबस ही सबका ध्यान आकर्षित करने वाली पुंगनूर नस्ल के गौवंश जोड़ी बछिया और बछड़ा के मंदिर की गौशाला में आने पर शुक्रवार सुबह मुख्यमंत्री और गौरक्ष पीठाधीश्वर योगी आदित्यनाथ ने खूब दुलारा और उन्हें अपने हाथों से गुड़ खिलाया। गुरुवार को दोपहर बाद gorakhpur आए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की शुक्रवार सुबह की दिनचर्या परंपरागत रही। उन्होंने प्रातःकाल गोरखनाथ मंदिर में गुरु गोरखनाथ का दर्शन पूजन किया और अपने गुरु ब्रह्मलीन महंत अवैधनाथ की समाधि स्थल पर जाकर मत्था टेका। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश की योगी सरकार पर तंज कसा है। अखिलेश यादव ने CM Yogi द्वारा गाजियाबाद के रोजगार मेले में छात्र को स्मार्टफोन दिए जाने और फिर बदमाशों द्वारा उस छात्र से छीन लिए जाने के मामले पर ट्वीट कर लिखा, देने वाले और छीन के वापस लेने वाले सब एक ही पक्ष के थे क्या? सुल्तानपुर में 28 अगस्त को हुए सराफा व्यवसायी डकैती कांड में जिले की पुलिस और एसटीएफ की टीम ने एक लाख के इनामिया अजय यादव को गिरफ्तार कर लिया है। सुल्तानपुर के जयसिंहपुर कोतवाली अंतर्गत मोइली में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ हुई। हाफ एनकाउंटर में एक लाख का इनामी बदमाश अजय यादव उर्फ डीएम पकड़ा गया है। सूत्रों की माने तो बदमाश के पैर में दो गोली लगी, उसे इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। इससे पहले पुलिस ने जौनपुर जिले के एक लाख के इनामी बदमाश मंगेश यादव को एसटीएफ ने ढेर कर दिया था। भदोही से समाजवादी पार्टी के विधायक जाहिद बेग पर पुलिस ने एक और शिकंजा कसा है। जाहिद पर गुरुवार को सरेंडर करने के दौरान दरोगा से मारपीट करने और वर्दी फाड़ने का आरोप लगा है। पुलिस ने जाहिद समेत सपा के 50 अज्ञात लोगों पर ज्ञानपुर कोतवाली में केस दर्ज किया है। वहीं सपा विधायक को भदोही जेल से नैनी जेल भेजा गया है। एक दिन पहले गिरफ्तार बेटे जईम बैग को वाराणसी जेल भेजा गया है। विधायक के घर पर नाबालिग नौकरानी की फांसी से लटकती लाश मिली थी। इसी के बाद विधायक और उनकी पत्नी के खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में केस दर्ज किया गया। पूर्व मंत्री गायत्री प्रसाद प्रजापति को हाईकोर्ट से झटका लगा है। गायत्री प्रसाद प्रजापति की जमानत खारिज कर दी गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने दुराचार के मामले में जमानत पर रिहा करने से इनकार कर दिया। गायत्री प्रजापति दुराचार के मामले में उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। गायत्री प्रसाद ने हाईकोर्ट में सजा के खिलाफ अपील की है। अपील विचाराधीन रहने के दौरान जमानत पर रिहा करने की मांग की थी। उक्त अपीलों में जमानत के प्रार्थना पत्रों पर न्यायालय ने 10 सितंबर को अपना फैसला सुरक्षित कर लिया था।
आंध्र प्रदेश के Tirupati Balaji मंदिर के लड्डू में जानवरों की चर्बी और मछली का तेल मिलाने की रिपोर्ट सामने आने के बाद Ayodhya के संतों में भयानक गुस्सा है। राम मंदिर में 22 जनवरी को जब भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की गई थी, तब तिरुपति से आए प्रसादम एक लाख लड्डू अतिथियों के बीच बांटे गए थे। Tirupati Balaji से राम मंदिर के उद्घाटन के मौके पर खास तौर पर बनाए गए तीन टन लड्डू आए थे। राम मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने एक लैब की जांच में लड्डू में जानवरों की चर्बी और मछली का तेल मिलने की रिपोर्ट पर कहा, ये बहुत दुखदाई बात है और करोड़ों लोगों की आस्था के ऊपर आघात है। उन्होंने आशंका जाहिर की है कि सनातन धर्म पर चोट पहुंचाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय साजिश का ये हिस्सा हो सकता है, इसीलिए सरकार इसकी ठीक से जांच करे और पता लगाए कि इसमें कोई विदेशी साजिश या ये देश के लोगों की ही करतूत तो नहीं है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। यूपी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.